Hello friends, welcome back to my channel. अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करके bell icon क्लिक करें। आज हम बनाएंगे ये बहुत ही टेस्टी govi k parathe, स्टफ्ड govi k parathe हैं और ये फोल्ड पराठे हैं। देखो तिकोने पराठे में इसे मैंने बनाया है। ये बहुत टेस्टी है। हमारे यहाँ इसे चटनी और चाय के साथ सर्व की जाती है। तो चलो हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। ये मैंने साढ़े आठ सौ ग्राम गोभी लिया है, जिसे मैंने खीस लिया था दो घंटे पहले और एक टेबलस्पून नमक डाल के इसे इस तरह से रख दिया था। इसे हम एक कॉटन के कपड़े में डाल करके इसका सारा पानी निकाल लेंगे। अगर आपके पास कॉटन का कपड़ा ना हो तो आप इसे हाथ से भी कर सकते हो। इस बात का ध्यान रखना है कि पानी इसमें बिल्कुल भी ना छोड़े, थोड़ा बहुत रह जाता है तो कोई बात नहीं, अच्छे से हम इसे निकाल लेंगे। तो देखिए इतना पानी जो है निकल गया है और इसे हम हटा देंगे। गोभी को एक बाउल में निकाल लेंगे और फिर इसे हाथों से दबा करके सबको अलग-अलग कर लेंगे हम। अब हम बनाते हैं इसकी स्टफिंग। तो एक पैन चढ़ा के या कढ़ाई चढ़ा के उस पर डालेंगे two tablespoon oil. Mustard oil का यूज़ कर रही हूँ, आपको जो पसंद हो वो ले लेना। इसे अच्छे से गर्म कर लेंगे। Then इसमें हम डालेंगे वन फोर्थ टी स्पून हींग, वन टेबल स्पून जीरा। इसे पाँच दस सेकेंड के लिए फ्राई होने देंगे। फिर हम इसमें ऐड कर देंगे वन टेबल स्पून बारीक कटा हुआ लहसुन। अगर आप लहसुन ना खाते हो तो हींग की मात्रा डेढ़ गुना कर लेना। अब ऐड कर देंगे वन टीस्पून के करीब कसूरी मेथी, प्याज एक मीडियम साइज़ का, लहसुन जैसे स्किप कर रहे हो वैसे प्याज भी कर सकते हो अगर नहीं खाते हो तो। प्याज को ट्रांसलूसेंट होने तक फ्राई करेंगे, बस ट्रांसलूसेंट ही करना है। अब ऐड कर देंगे इसमें एक टेबलस्पून के करीब धनिया, हाफ टी स्पून हल्दी। अब इसमें हम गोभी डाल देंगे जो कि हमने घिस कर रखा था, पानी निकाल कर। इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे हम। इसे फ्राई बिल्कुल भी नहीं करना है ज़्यादा। इस तरह से मिक्स करते हुए हम इसे मसालों के साथ थोड़ा भून लेंगे। इसमें ऐड कर देंगे वन टीस्पून जीरा पाउडर, भुने हुए जीरे का पाउडर। ये मैंने हाफ टी स्पून अजवाइन लिया है, इसे हथेलियों में क्रश करके इसे ऐड कर देंगे। अजवाइन इसमें ज़रूर डालें, टेस्ट भी बढ़ता है और इससे डाइजेशन भी अच्छे रहती है। मेरे पास सौंफ पाउडर अवेलेबल नहीं है, आप ज़रूर डालें हाफ टी स्पून के करीब। अभी हम इसमें नमक ऐड कर देंगे। गरम मसाला वन टीस्पून, ये होममेड गरम मसाला है। अब इसमें थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल देंगे वन पिंच के करीब। अमचूर है ये वन टीस्पून के करीब। इसे अच्छे से मिक्स कर दे।
आप इस समय थोड़ा सा टेस्ट कर लें नमक और खटास, क्योंकि नमक और खटास अगर कम रहा तो पराठा टेस्टी नहीं बनेंगे। स्टफिंग हमने रेडी कर ली है, अब हम बना लेते हैं पराठे। तो गैस ऑन करके पैन रख देंगे। मैं आपको दो मेथड दिखाऊंगी फोल्डिंग करने की। देखो पहले छोटी सी हमने रोटी बेली है, छोटी सी है पूड़ी के साइज़ की, उसमें थोड़ा सा तेल लगाया। स्टफिंग को हम रखेंगे बीच में, ज़्यादा स्टफिंग डालें लेकिन इतना भी ज़्यादा ना डालें कि पराठा जो है बेल ना पाए। ठीक है, देखो जिस तरह से मैं कर रही हूँ वैसे ही करना आप भी। एक तरफ से हम उसे फोल्ड करेंगे, फिर दूसरी तरफ से। बेसिकली आपको ये चौकोर पराठा बनाना है। देखो दोनों तरफ से भी हमने मोड़ दिया। अब इसे हम परथन लगा लेंगे, मतलब सूखा आटा में लपेट लेंगे और फिर हम इसे चौकोर बेल लेंगे। ऐसे ही आप भी बना लेना। और फिर हम इसे तवा अच्छे से गर्म करके इसमें डाल देंगे और इसे हम उलट पलट के अच्छे से, चाहो तो आप तेल में भी सेक सकते हो, चाहो आप घी में भी सेक सकते हो, लेकिन मैं यहाँ रिफाइंड ऑयल का यूज़ कर रही हूँ। तो इस तरह से हम करते हुए इसे बढ़िया से गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से सेक लेंगे। इस तरह से उलटते पलटते फ्लेम तेज़ रखें ताकि पराठे जो है कड़े ना बने, मुलायम बने और टेस्टी बने। तो इस तरह से करते हुए हम सेक लेंगे। पराठे को हम इस तरह से सेकने के बाद इसे प्रिक कर देंगे थोड़ा छोलनी से, ताकि पराठा थोड़ा खस्ता भी बने। तो हमारा पराठा हो गया रेडी, इसे हम उतार लेते हैं। दूसरा पराठा देख लेते हैं कि कैसे बनाएंगे। ये एक रोटी के साइज़ का मैंने बेल लिया है, इसमें लगाएंगे थोड़ा सा तेल। इसे चार तरफ से हम कट कर देंगे इस तरह से। देखो इस तरह से करना है आपको कट। फिर हम इसमें दो तरफ हम रख देंगे स्टफिंग, एक इस तरफ और एक उस तरफ में। आप चाहो तो एक तरफ भी स्टफिंग से भर सकते हो, लेकिन मैं ज़्यादा स्टफिंग वाली बना रही हूँ। और दोनों के अपोजिट साइड से आटे को उठाकर उस पर रख करके उसे बंद कर देंगे। देखो इस तरह से। अब ये पूरा सील हो गया अच्छे से। अब हम इसे सूखे आटे में लपटेंगे। इस तरह से हम इसे लॉक कर देंगे ताकि स्टफिंग निकले नहीं, और सूखे आटे में लपेट के हम इसे बेल लेंगे। तो ये हमारा हो गया स्टफिंग वाला तिकोना पराठा लेयर वाला। तो हमारा तवा ऑलरेडी गर्म था, तो उसी पर इसे भी हम उलटते पलटते बढ़िया से गोल्डन ब्राउन होने तक, जैसे पहले वाला सेका था उसी तरह हम इसे भी सेक लेंगे। तो देखो कितना बढ़िया ना खुल गया, एक एक परत खुल गया है। ये खाने में बहुत टेस्टी लगती है ये पराठा। तो इसे भी हम हटा लेते हैं। तो अब हम सर्व कर लेते हैं।
तो देखो पराठा कितना अच्छा बना है, कितना मुलायम, कितना सॉफ्ट है, एकदम मक्खन के तरह। बहुत मज़ा आता है ऐसा पराठा खाने में। और देखो एक एक लेयर में इसके गोभी की स्टफिंग भरी हुई है, टेस्टी स्टफिंग। तो आप भी बनाओ एक बार इस तरह। हमारे यहाँ इसे टमाटर, लहसुन और हरी मिर्च की चटनी से खाई जाती है और साथ में चाय। तो आप भी बनाओ एक बार इस तरह से, बहुत अच्छी रेसिपी, बहुत टेस्टी बनती है। तो चलो फ्रेंड्स, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye and take care.